नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सरकारी जॉब शॉर्ट्स के इस यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, छत्तीसगढ़ का स्वास्थ्य विभाग एकमात्र ऐसा विभाग बना हुआ है जहां अभी तक बड़ी भर्ती इस सत्र में निकलकर सामने नहीं आई है। 2024-25 के साल में आप देख पाएंगे कि स्वास्थ्य विभाग में बड़ी भर्तियां नहीं निकली। जब से चुनाव दोस्तों हुआ और नई सरकार बनी है, स्वास्थ्य विभाग को दरकिनार कर दिया गया है, ऐसा प्रतीत हो रहा है, क्योंकि कई सारे पदों की भर्तियों की स्वीकृति तो जरूर मिलती है, परंतु उनकी विभागों की तरफ से जो है भर्तियां हो नहीं पाती है, जिसका खामियाजा जो है छत्तीसगढ़ राज्य के युवाओं युवतियों को यहाँ पर चुकाना पड़ रहा है। कई सारे लोग जो है मेडिकल फील्ड से हैं, पढ़ाई किए हुए हैं, परंतु आज दिनांक तक वो बेरोजगार हैं। ऐसा क्यों दोस्तों? आप देख पा रहे होंगे कि छत्तीसगढ़ में डॉक्टर, चिकित्सा अधिकारी से लेकर स्वास्थ्य कार्यकर्ता, सहायक तक के पद खाली हैं। यहाँ पर आप देखेंगे साफ साफ मेंशन किया गया है कि एनएचएम में पाँच हज़ार पद खाली हैं। दो साल पहले प्रस्ताव बना था, लेकिन भर्ती जो है वैकेंसी आज दिनांक तक दोस्तों नहीं आई है। ये बहुत ही चिंता का विषय है। छत्तीसगढ़ राज्य में शासन को इसकी ओर जरूर ध्यान देना चाहिए। आप देखेंगे कि स्वास्थ्य विभाग में सभी के मन में ये डाउट होता है कि स्वास्थ्य विभाग में जो है भर्तियाँ कब निकलेगी, स्वास्थ्य विभाग में कब निकलेगी भर्तियाँ, हर किसी के मन में यही डाउट है। आज इस डाउट को मैं क्लियर करने की कोशिश करूँगा। लगभग छः हज़ार से ज़्यादा पद खाली हैं और अफसर जो है स्वास्थ्य विभाग के अलग अलग विभाग से जो है स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत जितने विभाग और आते हैं, जैसे मान लीजिए पैथोलॉजी के डिपार्टमेंट अलग हो गया, नर्सिंग डिपार्टमेंट हो गया, एनएचएम के अंतर्गत कह सकते हैं जितने भी आते हैं अफसर, उनमें से उनका क्या कहना है, किस प्रकार का उनको सोचना है कि भर्ती क्यों नहीं आ रही है, आपको इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट रूप से बताने वाला हूँ। फ्रेंड्स, आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे जो नेशनल हेल्थ मिशन है उसके अंतर्गत जो है कितने पद खाली हैं, तो राज्य स्तरीय आप सभी जानते हैं कि नेशनल हेल्थ मिशन में राज्य स्तरीय भी पद निकलते हैं, जिला स्तरीय भी पद निकलते हैं, ब्लॉक स्तरीय भी पद निकलते हैं, तीन अलग अलग स्तर में पद निकलते हैं। राज्य स्तरीय दोस्तों और जिला स्तरीय और ब्लॉक स्तरीय अगर आप इन सभी को मिलाएंगे तो देखेंगे छः हज़ार तिरासी पद खाली हैं। इसे मैं आगे भी आपको बताने वाला हूँ। वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और जानकारी वाला होने वाला है आप सभी उन युवाओं के लिए जो कि छत्तीसगढ़ में स्वास्थ्य विभाग के रोजगार प्राप्त करने के लिए इच्छुक हैं या उसका इंतजार कर रहे हैं। वीडियो पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तभी वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि छत्तीसगढ़ राज्य में आने वाली समस्त भर्ती विज्ञापनों की जानकारी और समस्त सूचनाओं की जानकारी जो कि आप लोगों के लिए फ़ायदेमंद है, अगर आप रोजगार संबंधित वीडियोस देखते हैं तो ये दोस्तों बहुत ही ज़रूरी हो सकता है। फ्रेंड्स, मैं आपको ले चलता हूँ महत्वपूर्ण सूचना और डाटा दिखाने के लिए, जहाँ से आप जान पाएंगे कि आखिर क्यों स्वास्थ्य विभाग में एनएचएम में भर्ती विज्ञापन जारी नहीं हो रहे हैं और जारी होंगे तो स्वास्थ्य विभाग में भर्ती विज्ञापन कब तक होंगे, आपको क्लियर पता चल जाएगा। तो चलिए देखते हैं कि क्या है पूरा मामला।
फ्रेंड्स, ये जो आप पेपर कटिंग देख रहे होंगे दैनिक भास्कर का पेपर कटिंग है। ये जो है आज दिनांक चार ग्यारह दो हज़ार चौबीस का है, जो कि छत्तीसगढ़ राज्य में स्वास्थ्य विभाग भर्ती का मामला अब लगातार गरमाना चालू हो चुका है। ये दो आपको मैंने कोटेशन यहाँ पास आपको दिया ही हुआ था थंबनेल में कि अभी तक प्रस्ताव बनता है लेकिन वैकेंसी नहीं आई है। तो इसका मामला को आप समझिए, बहुत ही ज़्यादा इस जो पेपर कटिंग है आर्टिकल इसको आप पढ़कर बहुत सारी महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त कर पाएंगे। ये वीडियो बनाना मुझे इसलिए भी जरूरी लगा क्योंकि आप लोगों के द्वारा लगातार ये मांग की जा रही थी और ये कमेंट किया जा रहा था कि आप स्वास्थ्य विभाग की भर्ती विज्ञापन की वीडियोस क्यों नहीं डाल रहे हैं, आप नेशनल हेल्थ मिशन के बारे में जानकारी दीजिए, अपडेट दीजिए, भर्ती कब आएगी। इसलिए दोस्तों ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। प्रदेश में स्वास्थ्य विभाग में लगातार स्थानीय और प्रादेशिक स्तर पर भर्तियां निकल रही हैं, बावजूद इसके अभी भी राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन अर्थात एनएचएम में पाँच हज़ार से अतिरिक्त पद जो है रिक्त हैं। करीब दो साल पहले एनएचएम में इन पद खाली पदों के लिए भर्ती का प्रस्ताव भी बनाया गया था, लेकिन विभिन्न वजहों से प्रक्रिया अटकी रही। यही नहीं, पड़ताल में यह भी पता चला कि एनएचएम में नौ हज़ार से ज़्यादा संविदा कर्मचारी भी पहले से कार्यरत हैं, जो लंबे अरसे से नियमितीकरण की मांग करते आ रहे हैं। इनकी नियुक्ति को लेकर भी इस नवंबर में फैसला आ सकता है। तो ये भी बहुत बड़ी जानकारी है, जो कि पहले से कार्यरत हैं उनके लिए भी दोस्तों संविदा जो कर्मी हैं, संविदा कर्मचारी हैं, उनके लिए भी नियमितीकरण का जो मांग है उस पर बड़ा फैसला शासन की ओर से आ सकता है। चूँकि आप सभी जानते हैं पिछले सत्र में जो सरकार थी उसमें जो है स्वास्थ्य विभाग के कई कर्मचारियों ने बहुत बृहद रूप से आंदोलन किया था, जो कि आप देखे होंगे न्यूज़ में भी बहुत चला था। और नई सरकार से यही उम्मीद जता रहे थे लगातार कि हमें नियमितीकरण किया जाए और बहुत सारे उनके और भी मांग थे, तो उसके लिए भी यहाँ पर जानकारी दी जा रही है। साथ ही जानकारों ने बताया कि पाँच हज़ार से अधिक जो पदों की भर्ती के लिए सैद्धांतिक सहमति पहले ही मिल चुकी है, इसके बावजूद भी वैकेंसी आने में देरी होने से युवाओं में निराशा है। उनका कहना है कि बड़ी संख्या में पद खाली होने और इसकी भर्ती सहमति नहीं होने के बावजूद भी वैकेंसी आने में देरी होना समझ से परे है। जल्द से जल्द भर्ती प्रक्रिया निकाला जाए जिससे युवाओं को राहत मिले। तो ये तो बात हो गई छत्तीसगढ़ जनता है, छत्तीसगढ़ के लोगों हैं, छत्तीसगढ़ के जो युवा हैं उनकी बात। लेकिन अब इसका मामला समझिएगा। सबसे पहले इस चीज़ को देख लीजिए जो मैंने शुरू में देखा कि राज्य स्तरीय, जिला स्तरीय, ब्लॉक स्तरीय कितने पद खाली हैं। तो राज्य स्तरीय चालीस, जिला स्तरीय एक सौ छियानवे और ब्लॉक स्तरीय एक सौ उनतीस, ठीक है। इसमें आप देखेंगे और सर्विस प्रोवाइडर के भी यहाँ पर पद आपको देखने को मिलेंगे, जो कि यहाँ पर आप देख रहे होंगे अलग अलग पदों का यहाँ पर विवरण दिया गया है। अगर मैं खाली खाली की दोस्तों यहाँ पर बात करूँ तो आपको राज्य स्तरीय, जिला स्तरीय सभी पद मिलाकर छः हज़ार तिरासी पद लगभग यहाँ छत्तीसगढ़ राज्य के अंतर्गत आपको खाली नजर आएंगे, जो कि अपने आप में बहुत ज़्यादा पद है, ठीक है। पाँच हज़ार यहाँ से लिखा भी हुआ है, पाँच हज़ार पद खाली हैं, लेकिन पाँच हज़ार नहीं छः हज़ार तिरासी लगभग पद खाली हैं। दोस्तों ये जो पदों का ब्यौरा है बहुत ही जानकारी महत्वपूर्ण वाला है, जानकारी से ये ओतप्रोत आप कह सकते हैं, क्योंकि इससे आपको साफ साफ पता चल रहा है कि हमारे छत्तीसगढ़ राज्य में कितने पद दोस्तों खाली हैं। सर्विस प्रोवाइडर का मतलब है कि इतने लोगों की दोस्तों यहाँ पर से आप देख सकते हैं कि चौदह हज़ार आठ सौ चौरासी लोगों का ये एक भर्ती विज्ञापन होना था एनएचएम के अंतर्गत, जिसमें भर्ती विज्ञापन सिर्फ और सिर्फ हो पाया है आठ हज़ार आठ सौ एक पद, ठीक है। तो इतने ही भर्ती जो सेटअप हो कह सकते हैं एनएचएम में, तो वो चौदह हज़ार आठ सौ चौरासी का यहाँ पर स्वीकृति होना था, लेकिन हो नहीं पाया। कितने का हुआ है? आठ हज़ार आठ सौ एक का, तो छः हज़ार तिरासी इसमें खाली नज़र आ रहे हैं, ठीक है। अब देखिए इसमें राज्य देता है चालीस परसेंट जो है अंशदान। अफसरों का क्या कहना है? तो अफसरों का कहना है कि स्वास्थ्य विभाग में पाँच हज़ार पदों की भर्तियों के लिए जल्द ही नए सिरे से प्रस्ताव फिर बनाया जा रहा है। तो अफसर ये बोल रहे हैं, जो यहाँ पास आला अधिकारी हैं, कि दोबारा हम प्रस्ताव बनाकर भेजेंगे। एनएचएम के तहत केंद्र की ओर से साठ और राज्य की ओर से चालीस परसेंट का अंशदान किया जाता है। इसके जरिए ही योजनाओं का संचालन और कर्मचारियों का वेतन दिया जाता है। पड़ताल में यह भी पता चला है कि छत्तीसगढ़ में एनएचएम के तहत नौ हज़ार से ज़्यादा कर्मचारी अभी भी संविदा में काम कर रहे हैं। पुराने प्रस्ताव में पहले से काम कर रहे संविदा कर्मचारियों की नियुक्ति में प्राथमिकता की बात कही गई थी, लेकिन उस दौरान बहुत ऐसे पदों पर निर्धारित आयु सीमा से अधिक यानी कि ओवर एज पाए गए थे, तो उनको क्या है कि प्राथमिकता नहीं मिल पाई थी। तो ये अफसरों का कहना है कि हम दोबारा इसके लिए प्रस्ताव बनाकर गवर्नमेंट को भेज रहे हैं। पुराना प्रस्ताव दोस्तों, जैसा कि बीच में नोटिस भी आया था कि पुराना जितने प्रस्ताव हैं उन्हें रद्द किया जाता, तो ये पता नहीं शासन की ओर से क्या खेल खेला जा रहा है, ये समझ से परे है। अनुमति का इंतजार है। एनएचएम के तहत जो पाँच हज़ार से अधिक पोस्ट खाली हैं, उनमें ग्रामीण स्तर पर स्वास्थ्य कार्यकर्ता, सहायक स्वास्थ्य कार्यकर्ता, चिकित्सा अधिकारी, विशेषज्ञ जैसे पद शामिल हैं। पिछले कुछ महीनों में डॉक्टर और विशेषज्ञ डॉक्टरों की नियुक्तियां तो की गई, लेकिन स्वास्थ्यकर्ताओं, नर्सिंग और पैरामेडिकल स्टाफ प्रबंधन से जुड़े पद आज दिनांक तक रिक्त हैं। अतः रिक्त पदों पर भर्तियों को हरी झंडी मिलती है तो दिसंबर में आवेदन प्रक्रिया शुरू हो सकती है। तो ये बड़ा स्टेटमेंट है दोस्तों, जो मैं आपको बताया था कि भर्ती कब तक शुरू होने की संभावना है। तो अगर हरी झंडी मिल जाती है गवर्नमेंट की ओर से, तो भगवान की दया से अगर मिल जाए तो दिसंबर महीने में आवेदन प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। हालांकि प्रदेश में सीएमएचओ कार्यालय, अस्पताल स्थानीय स्तर पर सीधी भर्ती के जरिए कुछ संविदा नियुक्ति निकाली जा रही है, लेकिन वो दोस्तों छः हज़ार पदों को नहीं भर पाएगी। इसके लिए राज्य स्तर पर जो है भर्ती विज्ञापन जारी करना ही पड़ेगा। तो ये तो पूरा मामला है दोस्तों छत्तीसगढ़ में स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत का। तो इसमें शासन को महत्वपूर्ण रूप से ध्यान देना चाहिए, क्योंकि स्वास्थ्य विभाग एक ऐसा विभाग है, स्वास्थ्य और शिक्षा, जहाँ पर कभी भी कर्मचारियों की कमी की वजह से कोई भी दिक्कत नहीं आनी चाहिए, भरपूर कर्मचारी होनी चाहिए वहाँ पे। दोस्तों आप देख सकते हैं।